Hello everyone, welcome back to Parcham. आज हम डिस्कस करेंगे अपना एक बर्निंग टॉपिक जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि हमारे ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जिसमें भारत की रैंकिंग 46 नंबर की है, इसको इम्प्रूव करने में हमारी मदद करेगा। तो देखते हैं हमारा न्यूज़ क्या है। न्यूज़ है ह्यूरन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2021। तो हमको समझना है कि भारत की रैंकिंग क्या है, वर्ल्ड में फर्स्ट नंबर पे कौन है, भारत में कितने यूनिकॉर्न कंपनीज हैं, ये यूनिकॉर्न कंपनीज होती क्या हैं, ये सारी बातों को आज हमें डिस्कस करना है। तो पहले हम बात करेंगे न्यूज़ के बारे में और फिर एक एक पॉइंट को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो न्यूज़ में क्या है, यहाँ पर ह्यूरन रिसर्च इंस्टीट्यूट ने कहा है कि भारत के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट की बात है, क्योंकि पिछले 5-6 सालों में भारत में जो स्टार्टअप बने हैं तो हमने यूके को भी पीछे छोड़ दिया है और भारत जो है वो स्टार्टअप में थर्ड नंबर पे आ गया है और भारत में जो यूनिकॉर्न कंपनीज हैं उसकी रैंकिंग में भी भारत जो है वो थर्ड नंबर पे आ गया है। तो ये काफ़ी बड़ा अचीवमेंट बताया जा रहा है, क्योंकि स्टार्टअप बढ़ने से, यूनिकॉर्न कंपनी बढ़ने से इन्वेस्टर्स आते हैं, एफडीआई बढ़ता है, इकोनॉमी बूस्ट होती है, साथ ही साथ एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ता है। तो ये हमारे लिए बहुत अचीवमेंट की बात है और हो सकता है अगर इसी रफ्तार से हम चलते रहे तो बहुत जल्दी हमारा जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स है उसमें भी रैंकिंग जो है वो हमारी ऊपर की तरफ शिफ्ट होना शुरू हो जाएगी। तो देखते हैं ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2021 के बारे में। सबसे पहली बात, इसको पब्लिश कौन करता है? इसको पब्लिश किया है ह्यूरन रिसर्च इंस्टीट्यूट ने, जिसमें भारत की रैंकिंग है थर्ड। लास्ट ईयर भारत की में जो है और अभी 33 नई यूनिकॉर्न कंपनीज जो है वो भारत में ऐड हुई हैं, ठीक है। और भारत ने यूके को पीछे छोड़ दिया और थर्ड नंबर पे आ गया। इसका ये मतलब हुआ थर्ड नंबर पे इंडिया है और फोर्थ नंबर पे यूके की रैंकिंग आती है। फर्स्ट और सेकंड नंबर के बारे में बात करेंगे तो फर्स्ट नंबर पे यूएसए है एंड सेकंड नंबर पे चाइना है। यूएसए और चाइना जो है वो लगभग 74% टोटल यूनिकॉर्न कंपनी का रखते हैं। यूनिकॉर्न कंपनी वो होती है या वो स्टार्टअप होते हैं जिनका वैल्यूएशन $1 बिलियन होता है या उससे ज्यादा होता है, तो ऐसी स्टार्टअप कंपनीज जो है वो यूनिकॉर्न कंपनी कहलाती हैं, ठीक है। अब रैंकिंग देखेंगे, यूएसए के पास total number of unicorn company 487 है, चाइना के पास 301 है, भारत के पास 54 है, 33 इसमें ऐड हुई है पिछले साल से, यूके की 39 है और जर्मनी में जो यूनिकॉर्न कंपनी है वो 26 है। अभी भी बहुत सारी ऐसी कंट्री है जहां पर एक भी यूनिकॉर्न कंपनी नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं भारत में, तो भारत में एक एडटेक प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है बायजू। तो बायजू जो है वो उसका यहाँ पे अगर आप वैल्यूएशन देखेंगे तो $21 बिलियन है, जो कि भारत की एक यूनिकॉर्न कंपनी बन चुकी है और ग्लोबल में इसकी रैंकिंग 15th number पे आती है। इसके अलावा मोबाइल एडटेक प्लेटफॉर्म इनमोवी की बात करते हैं तो इसका वैल्यूएशन $12 बिलियन है। अगर हम ओयो रूम्स के बारे में बात करते हैं तो इसका वैल्यूएशन $9.5 बिलियन है। इसके अलावा अगर आप ड्रीम 11 देखते हैं, अनअकैडमी देखते हैं, स्विगी देखते हैं, तो ये सभी भी यूनिकॉर्न कंपनी बन गई है, मतलब जिनका वैल्यूएशन $1 बिलियन से ज़्यादा हो गया है।
और सबसे ज़्यादा अगर हम बात करते हैं कि यूनिकॉर्न कंपनी कहाँ पर है तो वो है सिलिकॉन वैली में, और बेंगलोर को हम सिलिकॉन वैली के नाम से जानते हैं। तो Bangalore is the home to highest number of unicorn among Indian city. इसके अलावा पुणे, थाने, गुरुग्राम में भी नंबर ऑफ यूनिकॉर्न्स प्रेजेंट है, लेकिन सबसे ज़्यादा कहाँ है? बेंगलोर में है। और आप जानते हैं कि बाईजू का भी जो हेड ऑफिस है वो बेंगलुरु में है। अगर हम ई कॉमर्स कंपनीज के बारे में बात करते हैं तो टोटल इस लिस्ट में 122 यूनिकॉर्न है जो कि ई कॉमर्स कंपनीज हैं, और उनमें से 15 ई कॉमर्स कंपनीज जो है वो इंडिया की हैं। तो इंडिया की रैंकिंग ई कॉमर्स सेक्टर में जो है वो थर्ड नंबर पे है। फर्स्ट नंबर पे यूएसए, सेकंड पे चाइना और थर्ड नंबर पे जो है वो भारत की रैंकिंग है। अभी जो रिपोर्ट पब्लिश की गई दिसंबर 2021 में, इसमें बोला जा रहा है कि पूरे all over the world 936 unicorn company present है, जिनमें से आपने अभी अभी देखा कि भारत में कितनी है, 54। 936 में से 54 जो यूनिकॉर्न कंपनी है वो भारत में, सबसे ज़्यादा यूएसए में है 487। But Russia, Saudi Arabia, Poland और ऐसी और 160 कंट्रीज हैं जिनके पास एक कोई सिंगल नोन यूनिकॉर्न नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो आपके जो इंडिया के टॉप यूनिकॉर्न कंपनीज में बायजू का नाम है, आपको ओयो रूम्स दिखेंगे, ओला दिखेगा, स्विगी, ड्रीम 11, क्रेड, मेसो, ये सभी भारत की यूनिकॉर्न कंपनी है। ठीक है, बायजू का याद रखना है, पूरी ग्लोबल में इसकी रैंकिंग 50 नंबर पे और भारत में इसकी रैंकिंग फर्स्ट नंबर पे आती है। $21 बिलियन इसके वैल्यूएशन है, हेड ऑफिस इसका बेंगलुरु में है और एक एडटेक कंपनी है। तो यहाँ पर कैसे कोई कंपनी जो है वो यूनिकॉर्न कंपनी बनती, जरा हम देखते हैं। तो आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लगातार काफ़ी समय से डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स को रन करती है। हम आत्मनिर्भर भारत कैंपेन शुरू करते हैं, हम डिजिटल इनोवेशन की बात करते हैं, हम स्टार्टअप्स की बात करते हैं। इनफैक्ट स्टार्टअप को खड़े होने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा फंड भी प्रोवाइड किए जाते हैं जिससे स्टार्टअप प्रॉपरली काम कर सकें। ठीक है, जब कोई भी कंपनी खोली जाती है तो उसके लिए फंड की रिक्वायरमेंट होती है, राइट। तो जो दूसरे इन्वेस्टर होते हैं जिनको लगता है कि हाँ ये स्टार्टअप अच्छा है, इनका आइडिया अच्छा है, इनको हम फंडिंग कर सकते हैं, तो दूसरे जो इन्वेस्टर्स होते हैं हमारी कंट्री के भी और बाहर की कंट्रीज के भी, उस पर्टिकुलर स्टार्टअप में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं। ठीक है, तो कोई भी स्टार्टअप इस तरीके से शुरू होता है, गवर्नमेंट की भी फंडिंग होती है इसमें। और जब किसी कंपनी का स्टार्टअप वैल्यूएशन जो है वो $1 बिलियन मतलब लगभग 7.5 करोड़ रुपीस अगर हम रुपीस में बात करते हैं तो $1 मिलियन के पास हो जाता है, तो उस कंपनी को हम मिनीकॉर्न कंपनी कहते हैं। फिर जब वो मिनीकॉर्न कंपनी बहुत अच्छा बिजनेस करने लगती है, उसके कस्टमर बढ़ने लगते हैं और भरोसा होता है इन्वेस्टर को, हाँ ये कंपनी अच्छा कर रही है, इसमें हमें और पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए। और जब वो उस कंपनी का वैल्यूएशन बढ़ाने के लिए और पैसा उसमें इन्वेस्ट करते हैं, उस कंपनी को ज़्यादा प्रॉफिट होने लगता है, तब वो कंपनी सूनिकॉर्न कंपनी बन जाती है। सूनिकॉर्न का मतलब है सून टू बी यूनिकॉर्न। अभी यूनिकॉर्न बनी नहीं है, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि बहुत जल्दी ये यूनिकॉर्न कंपनी बन जाएगी। तो ऐसी company soon to be unicorn company कहलाती है जिनका वैल्यूएशन जो है वो $100 मिलियन के आसपास होता है।
उससे कम या 100 मिलियन डॉलर के आसपास होता है। लेकिन जब किसी कंपनी में उसका वैल्यू, तो यहाँ पर है what is a unicorn company, तो ऐसा कोई भी स्टार्टअप या कंपनी जिसका वैल्यूएशन 1 बिलियन डॉलर हो जाता है उस कंपनी को हम यूनिकॉर्न कंपनी कहते हैं। तो unicorn company known as a unicorn startup is a private company that has valuation of 1 billion dollar. ऐसी लगभग टोटल वर्ल्ड में 900 कंपनियां हैं जिनका टर्नओवर या जिनका वैल्यूएशन जो है वो 100 बिलियन डॉलर से ज़्यादा है। अगर हम बात करते हैं तो यूएसए में यूनिकॉर्न कंपनी सबसे ज़्यादा है। अगर उनमें भी बात करते हैं तो फेसबुक है, गूगल है, स्पेस एक्स है, ये बहुत बड़ी यूनिकॉर्न कंपनी कहलाती है जिनका वैल्यूएशन कई बिलियंस में देखा जाता है। अगर किसी कंपनी का वैल्यूएशन 1 बिलियन डॉलर से बढ़कर 10 बिलियन डॉलर हो जाता है तो उस कंपनी को हम डेकाकॉर्न कंपनी कहते हैं। और 10 बिलियन डॉलर से जब वो 100 बिलियन डॉलर के टारगेट को अचीव कर लेती है, इसका वैल्यूएशन जब और ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसको हेक्टाकॉर्न कंपनी कहते हैं। तो I think आपको समझ में आएगा कि यूनिकॉर्न कंपनी क्या है और इस रैंकिंग में, इस लिस्ट में भारत की रैंकिंग कितनी है, थर्ड नंबर पे आती है। अगर हम बात करते हैं तो ये दुनिया की वो सबसे बड़ी कंपनियां हैं जो कि डेकाकॉर्न या हेक्टाकॉर्न बन चुकी हैं, मतलब यूनिकॉर्न की लिस्ट को क्रॉस कर लिया है इन्होंने। तो आप इनका नाम देख सकते हैं। इसमें आपको एक नाम देखा मिलेगा स्पेस एक्स, जिसका वैल्यूएशन 100 बिलियन डॉलर है। ठीक है, चलिए, thank you so much. हम मिलेंगे ऐसे ही कुछ बर्निंग टॉपिक के साथ अपने नेक्स्ट सेशन में।